अस्सलाम friends, welcome to classic entertainment channel. कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और एंजॉय कर रहे होंगे अपने दिन को भरपूर तरीके से। और हम आपके लिए लेकर आ गए आपका फेवरेट सिलसिलेवार नावल MeraSitumgarMeraMaseehaEp-40, जिसको आपके लिए तहरीर किया हुमा कुरैशी ने। तो फिर कौन नावल की तरफ चलते हैं, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और मयारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं MeraSitumgarMeraMaseehaEp-40 की तरफ। हैदर दुर्रानी ने अपना कहा सच कर दिखाया था। Faryal गुलाबी सादा से सूट में दुल्हन बनी बैठी अपने सोगवार हुस्न में भी क़यामत बरपा कर रही थी। मतोरम आँखें, ज़ब से सुर्ख पड़ता चेहरा और पंखड़ी जैसे लब सख्ती से भेज रखे थे। मौलवी साहब कुछ लम्हात कबल ही उससे रजामंदी लेकर गए थे। वो कमरे में इस वक्त बिल्कुल अकेली थी। कमरे में सन्नाटा बातें कर रहा था। बज़ाहिर वो खामोश थी, मगर दिलो दिमाग में ला यानी सोचों का वबाल बरपा था। आंखों के सामने अपने पहले निकाह का दिल फरेब मंजर किसी फिल्म की मानिंद चलने लगा था। कितना मुकम्मल, हसीन और ख़ूबसूरत था सब कुछ। उसका बाप भी था, ढेरों दुआओं के साए तले वो रुखसत हुई थी। रिश्ते में दिली रजामंदी भी शामिल थी, मगर अचानक सब ख़त्म हो गया, तहस नहस हो गया, सिर्फ एक गलत फहमी की बदौलत कि काश Faryal अंसारी की ज़िंदगी में या तो हैदर दुर्रानी ना होता या फिर शर्जील अहमद को जुनून की हद तक चाहने वाली माला हमदानी ना होती। एक गलत फहमी, हाँ, वो सब सिर्फ एक गलत फहमी की वजह से हुआ था। सब ख़त्म हो गया था। Faryal की आंख से एक आंसू टूट कर गिरा था जब एक खटके की आवाज़ के साथ कोई रूम में दाखिल हुआ था। Faryal ने ज़रा की ज़रा नज़र उठाकर सामने देखा था, जहां दहलीज पर खड़ा हैंडसम सा ज़ाविया फारूकी सफ़ेद शलवार सूट में मलबूस मुतबस्सिम नज़रों से उसे ही देख रहा था। जानता हूँ तुम इस वक्त हैदर भाई को एक्सपेक्ट कर रही होगी, मगर क्या करूँ, तुमसे मिलना बहुत ज़रूरी था। वो कदम उठाकर नज़दीक चला आया था। Faryal ने निगाहें फेर ली थीं। कहो, अब क्या कहना है तुम्हें? वो ज़रा नाराज़गी से बोली थी। उसके लहजे से आया होती नागवारी महसूस करके वो एक गहरी सांस फ़िज़ा के सुपुर्द करके रह गया था। जानता हूँ तुम मुझसे नाराज़ हो, नाराज़ होना भी चाहिए, मगर मैं ये भी जानता हूँ कि अगर मेरे इश्क का कोई वाहिद गवाह है तो वो सिर्फ तुम हो Faryal अंसारी। ये बात तुम भी बहुत अच्छे से जानती हो कि मैं रमशा को किसी सूरत नहीं छोड़ सकता था, मगर रमशा की अकल ठिकाने लगाना भी बहुत ज़रूरी हो गया था, वरना वो हर बार जाने अनजाने में तुम्हारे दुख का बाइस बनती। वो समझाने वाले लहजे में बोला था, जबकि वो नखुवत से रुख फेर गई। खैर, तुम्हें बताने आया था कि हैदर भाई तुमसे बहुत मोहब्बत करते हैं और मैं नहीं चाहता था कि मेरे दो इतने प्यारे दोस्त ज़िंदगी से बेजार रहें। बस इसी वजह से उस रोज़ जज्बात में तुम्हें धमकी दे दी थी। वो एक बार फिर सफाइया लहजे में बोला तो Faryal ने महज घूरने पर इक्तफ़ा किया था, मगर फिर भी खामोश रही। निकाह बहुत बहुत मुबारक हो। मेरी दुआ है कि सदा मुस्कुराते रहो। अल्लाह पाक तुम्हें तुम्हारे नसीब रोशन करे। Faryal के सर पर हाथ रखता वो रूम से बाहर निकल आया था, जबकि वो इस्तेहज़ाइया मुस्कुराई थी। क्या उसकी ज़ात इस कदर बेमोल थी कि कोई भी उसे अपने मकसद के लिए इस्तेमाल कर लेता? रुखसारों से फिसलता एक बेमोल आंसू बेदर्दी से रगड़ती वो आंखें मूंद गई थी। तुम कहाँ भागी जा रही हो? रिमशा को कलाई से थामता वो अपने मुकाबले ले आया था, जो दुल्हन से ज़्यादा दुल्हन बनी घूम रही थी। ज़ावियार की गिरफ्त पर एक लम्हे को गड़बड़ाई। मैंने कहाँ जाना है? Faryal के पास जा रही हूँ। Faryal की रुखसती के बाद वो खुशी से फूले नहीं समा रही थी। आज का दिन उसके लिए दो दो खुशियाँ लेकर आया था। एक जानिब भाई की शादी, दूसरी जानिब जान से अजीज़ बहन की खुशियाँ वापस लौट आई थीं। Faryal को छोड़ो, अब ज़रा अपनी सोचो। वो अपनी घड़ी में अटकते उसके सुनहरी बाल निकाल कर कंधे पर रखता ज़रा संजीदगी से बोला, अपनी क्या सोचूं? माथे पर बल डालती वो नासमझी से बोली थी। ज़ावियार ने तंजिया तौर पर आईब्रो उठाए, बैंगनी रंग की लॉन्ग फ्रॉक ज़ेब तंग किए, पुश्त पर खुले बाल छोड़े, वो उसकी धड़कनें मुंतशिर कर गई थी। अभी बताता हूँ। वो लॉन में मौजूद इक्का दुक्का अफराद पर एक सरसरी सी निगाह डालता, ज़बरदस्ती उसका हाथ थामता हुआ पोर्च की जानिब बढ़ा था, जबकि उसके साथ खींची चली जाती रिमशा गिड़बड़ा गई थी, जो बगैर कुछ सुने उसकी मज़ाहमत नज़रअंदाज करता गाड़ी का दरवाज़ा खोलता हुआ कार की फ्रंट सीट पर झटके से बैठ चुका था। ज़ावियार, ये क्या बदतमीज़ी है, कहाँ लेकर जा रहे हो मुझे? घर में सब मेहमान मौजूद हैं। वो दुरुस्तगी से बोली। समझ लो तुम्हारे दोस्त के साथ आज तुम्हारी भी रुखसती हो गई है। इस कदर गैर मुतवक्का इंकशाफ पर उसकी आंखें फटी की फटी रह गई थीं। ज़ावियार, ये क्या बकवास है, मैं कहती हूँ गाड़ी रोको। वो सरपटा कर तेज़ी से बोली थी, जबकि वो सुनी अनसुनी करता गाड़ी सदर दरवाजे से निकाल चुका था। बाबा, भाई, वो गाड़ी के शीशे पर हाथ मारती ज़ोर से चिल्लाई थी। गाया गोया वो कोई गैर हो और उसे अगवा करके ले जा रहा हो। भाई, जब गाड़ी घर की हुदूद से बाहर निकल गई तो उसकी मज़ाहमत भी दम तोड़ गई थी, जबकि अब वो झटके से ज़ावियार की जानिब पलटी थी, जो पुरसुकून अंदाज में ड्राइविंग में मसरूफ़ था।
बहुत हो गया मजाक ज़ावियार, मुझे घर वापस छोड़ कर आओ। घर में सब मेहमान मौजूद हैं, वो क्या सोचेंगे? वो रूहान सो लहजा अपनाती मन्नती लहजे में बोली, जबकि वो उसी ड्राइविंग में मसरूफ़ था, गोया कोई दूसरा गाड़ी में मौजूद ही ना हो। जब बोल बोल कर वो थक गई तो उस पर एक खफगी भरी निगाह डालती वो रुख फेर कर बैठी विंडो से बाहर देखने में मसरूफ़ हो गई। रास्ता तेज़ी से सिमटता जा रहा था, जबकि रमशा की घबराहट में मुसलसल इजाफा होता जा रहा था। जावियार एक बार फिर हिम्मत करती वो पुकार उठी, जबकि इस बार उसने इस कदर सख्त निगाह से नवाजा था कि अल्फाज आप ही दम तोड़ गए थे और वो अपना सा मुँह लेकर रह गई थी। सफ़र खामोशी की नज़र हो रहा था। जब ये खामोशी में इर्ताश बरपा करती मोबाइल की बेल ने तवज्जो भटकाई थी। जावियार ने हाथ बढ़ाकर कॉल पिक की थी। दूसरी जानिब शायद हैदर था। रमशा के कान खड़े हो गए थे। यार, आज तुम्हारा निकाह हुआ है और तुम्हें मेरी फ़िक्र लगी हुई है। भाई, मेरी बीवी मेरे साथ है, तुम अपनी बीवी पर ध्यान दो और समझ लो तुम्हारे साथ साथ तुम्हारी बहन की भी रुखसती हो गई है। हैदर से शोख मिजाजी से बात करता जाविया रमशा को जहर लगा था। यार, अंकल आंटी को तुम संभाल लेना और अपने प्लान का बताया तो था मैंने तुम्हें। बस बस, हाँ हाँ, बाकी बातें बाद में देखेंगे। वो जल्दी जल्दी बात ख़त्म करता मोबाइल ऑफ कर चुका था। एक सरसरी सी निगाह रिमशा पर डाली जो कीना तोज निगाहों से उसे ही घूर रही थी और फिर मुंह बसोड़ती झटके से वो रुख फेर गई। जाविया के चेहरे पर एक शरारती मुस्कुराहट खिल सी गई थी। सब काम तेज़ी से निपटाता अब ज़ेर मुस्कुराता हुआ सरशारी किसी कैफियत से दो चार वो रूम में दाखिल हुआ था, जहां वो अपना सोगवार हुस्न और मुसलसल रोने के बायस सुर्ख पड़ती आंखों में नागवारी लिए उसे देखकर रुख फेर गई थी। हैदर ने मुस्कुराहट जब्त करके कदम उसकी जानिब बढ़ाए थे। गालों में पड़ता गढ़ा वाज़ेह हुआ था। निकाह मुबारक हो मिसेस। नरमी से बोलता वो झुककर उसके माथे पर प्यार करता पीछे हुआ था, जो फितरी झिझक के बाइस नज़र झुका गई थी। नाराज़ हो? बेड पर नज़दीक पूरे हक से बड़ा जवान होता वो उसकी आंखों में झाँक कर गोया हुआ। तुम्हें मेरी नाराज़गी से फ़र्क पड़ता है? वो सख्त घूरी से नवाज़ सी गुस्से से बोली। अगर तुम्हारी नाराज़गी से फ़र्क नहीं पड़ता तो मैं इस वक्त तुम्हारे पहलू में बैठा तुम्हें राज़ी करने के लिए जतन ना कर रहा होता। उसकी गंभीर लहजे की सरगोशी पर वो ज़रा खफगी से मगर निगाहें झुका गई थी। खैर, रो क्यों नहीं थी? उसकी स्याह घनी पलकों पर ठहरी नमी अपनी उंगलियों के पोरों में समेटता वो नरम लहजे में सबसारिया बोला। अपनी किस्मत को रो रही थी। जवाबी कार्रवाई के बायस गला रुंध सा गया था।
दूसरी जानिब से खामोशी महसूस करके ज़रा की ज़रा जो नज़र उठाई तो वो सीधी मुकाबिल की सुर्खी छलकाती निगाहों से जा मिली थी। वो शदीद ज़ब्त के आलम में अपना इश्ताल दबाता निशिस्त छोड़कर जाने लगा था। उसने झट आगे बढ़कर उसका हाथ थाम लिया था। सुनो, एक आस भरी पुकार सी थी कि उसके बढ़ते कदमों को ब्रेक सी लगी थी। रुख फेर कर पलट कर खड़ा वो आँखें मीच कर ठहरा था, मगर पलटा नहीं था। नाराज़ होकर जा रहे हो? वही मासूम लहजा, मगर आज शरारत का दूर दूर तक कोई शुबा तक ना था। आपको फ़र्क पड़ता है? वही हाथ थाम कर पलटता वो सर्द लहजे में बोला। उसने मासूम सा मुँह बनाया था। हाँ, पड़ता है। और अब सीधी शराफत से यहाँ मेरे पास वापस बैठ जाओ, वरना फिर मैं आइंदा कभी भी तुम्हें अपने कमरे में घुसने नहीं दूँगी। लहजे में वार्निंग वाज़ेह थी, जो इस कदर संजीदा सूरत हाल में भी उसके लबों पर मुस्कुराहट बिखेर गई थी। ज़ौजा, अपनी दुरुस्तगी कर लीजिए, आपका नहीं हमारा कमरा। लबों का कोना दांतों तले दबाता वो मुस्कुराहट छुपा गया था। मुकाबिल के तर्ज तखातुब पर उसने आंखें छोटी किए उसे घूरा था। तुम भी मेरी एक बात जहन नशीन कर लो, तुम्हारा कमरा था, अब से मेरा कमरा है। और ये क्या मेरे बेड पर लंबी तान कर लेट गए हो? अपना तकिया उठाओ और सोफे पर जाकर लेटो। उसे फैलता देखकर उसने झट सिरहाने रखा तकिया उठाकर उसके सीने पर रखा था, जो हमनक बना उठ बैठा था। क्या मतलब? अब मैं अपने ही कमरे में सोफे पर सोऊंगा, वो शदीद सदमे से बोला था। जी हाँ, क्योंकि अब से ये कमरा और बेड दोनों मेरे हैं। सीधी शराफत से अपना तकिया और चादर उठाओ और चलते बनो यहाँ से। वो एकदम ही अपनी जौन में लौट आई थी। उसका वही लब लहजा और अंदाज देखकर चंद लम्हे ठहर कर वो उसे देख रहा था, जब माथे पर बडला ले उसे ही घूर रही थी। घूर क्या रहे हो? नज़र लगाने का इरादा है क्या? अपने हाथ की नाजुक सी दो उंगलियों से उसके चेहरे का रुख दूसरी जानिब करती वो ज़रा घबरा कर बोली थी। फ़िक्र नहीं करो, मेरी नज़र नहीं लगेगी तुम्हें। और इससे पहले कभी लगी है जो अब लगेगी? वो शरारत से लब दबा कर बोला था। उठो मेरे बेड से फ़ौरन। उसकी मोहब्बत छलकाती निगाहों से खाइफ वो मसनूई सख्ती से बोली थी। जो हुक्म बॉस, वो रवानगी में बोल गया था, जबकि Faryal को एकदम ही अपना सांस सीने में अटकता महसूस हुआ था। मैं जाओ यहाँ से हैदर दुरानी, तुम्हें मैंने कितनी बार कहा है दूर हो जाओ मुझसे। वहशत होती है मुझे तुमसे, तुम्हारी बातों से, तुम्हारे वजूद से, ख़ासकर तुम्हारी मोहब्बत से। उसका गैर मुतवक्का रवैया उसे कुछ लम्हों के लिए मुंजमद कर गया था। ज़बान पर आते लफ्ज़ अधूरे ही रह गए थे, जो अब शिद्दत से रोती अपना मुख्तसर सा सिंगार नोचने लगी थी। Faryal, हुआ क्या है? इस तरह से रिएक्ट क्यों कर रही हो यार तुम? वो मुतज़ब्ज़िब सा परेशान हुआ। जाओ यहाँ से, वो दुरुस्तगी से बोली थी। Faryal, वो मज़ीद कुछ कहना चाहता था, जबकि वो मुसलसल रोती हुई अब ड्रेसिंग से टेक लगा कर बैठ गई थी।
Faryal स्टॉप क्राइंग, ये क्या पागलपन है? जानती हो ना इस तरह मुसलसल रोने से तुम्हारी तबीयत ख़राब हो जाएगी। वो भी पंजों के बल बैठता समझाने वाले लहजे में बोला था। मेरी तबीयत से तुम्हारा क्या लेना देना है? तुम जाओ यहाँ से हैदर दुर्रानी। क्या तुम्हें मेरी एक दफ़ा की की हुई बकवास समझ नहीं आ रही है? वो तेज़ लहजे में चिंघाड़ी थी, जबकि वो अपनी पेशानी मसलता हुआ उठ खड़ा हुआ था। ओके रिलैक्स, तुम खामोश हो जाओ, मैं जा रहा हूँ। वो उसका सिसकता वजूद और उसकी बिगड़ती तबीयत के पेश नज़र सरेंडर करने के अंदाज में हाथ उठाता हुआ ड्रेसिंग रूम में जाकर बंद हो गया था, जबकि Faryal की हिचकियाँ बन गई थीं। क्यों क्यों किया तुमने मेरे साथ ऐसा शर्जील अहमद? जुनूनी सी कैफियत में अपने बाल नोचती वो मुसलसल खुद को ही मलामत कर रही थी। मगर Faryal एक बात को सिरे से फरामोश कर गई थी कि वो गुजरे हुए कल की वजह से अपना आज ख़राब कर रही थी। जी फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? हम यकीन उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद आई होगी। बहुत जल्द एक नई एपिसोड के साथ हाजिर होंगे। हमें अपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। Till then take care and अल्लाह हाफिज़।